उत्तर प्रदेश के चुनावी विश्लेषण और सटीक आंकड़ों के साथ सभी का स्वागत करते हैं। और आज उत्तर प्रदेश की चार सौ तीन सीटों के लिए अगर आज चुनाव हो जाता है तो फिर किसका पलड़ा इस वक्त भारी दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस प्रकार के हालात उत्तर प्रदेश में इस वक्त दिखाई दे रहे हैं, कौन बनेगा मुख्यमंत्री, चार बड़े नेता उत्तर प्रदेश से निकल कर आते हैं। उत्तर प्रदेश के लिए अगर बात करें तो वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस वाड्रा और Akhilesh Yadav और मायावती। या दोस्तों इस वक्त के हालात जो है उत्तर प्रदेश के लिए किसके पाले में चार सौ तीन में से कितनी सीट दिखाई दे रहे हैं, इसके ताजा आंकड़े निकल कर आ चुके हैं। तो उत्तर प्रदेश दो हज़ार बाईस में अगर बात की तो कास्ट का काफी महत्वपूर्ण योगदान होने वाला है। किस प्रकार के कास्ट जो वोट शेयर है वो किसके पाले में जा सकता है, क्या योगी आदित्यनाथ को यहां पर कोई टक्कर दे पाएगा, इस पर आपको सटीक विश्लेषण दिखाएंगे। यूपी का अगला सी एम कौन हो सकता है, इसके आंकड़े बिल्कुल ताजा निकलकर सामने आ रहे हैं। और आज रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा के लिए बेहतर किसकी सरकार है और क्या इन मुद्दों के अलावा क्या एन आर सी, सी ए ए और राम मंदिर मुद्दा हो या फिर अन्य मुद्दों को लेकर भी जो सर्वे किया गया है उसके आंकड़े भी आपको दिखाएंगे। सुशासन पे क्या कहना है लोगों का और कैसा रोजगार है यूपी में, क्या यूपी विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में प्रियंका गांधी कुछ बड़ा खेल कर पाएंगी, कौन जीतेगा आखिरकार दो सौ दो सीटें और उसे मिल जाएगी उत्तर प्रदेश की गद्दी। लेकिन इससे पहले अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश की आठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। या दोस्तों उस चुनाव के लिए भी काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है और इसकी मैंने संपूर्ण जानकारी के अलग से वीडियो बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देख सकते हैं चैनल पर जाकर। और इसके अलावा दस राज्यों पर भी उपचुनाव है, उसकी भी जानकारी मैंने एक नई वीडियो में दी है, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर बात की तो आठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव यहाँ पर दो हज़ार बीस में ही होगा और एक सीट पर राज्यसभा चुनाव भी होने वाला है। तो क्या होंगे इसके आंकड़े भी आपको देने वाले हैं। लेकिन यहां पर अगर बात करें तो किस प्रकार के यहां पर कह सकते हैं परसेंटेज किसके साथ है। देखिए हिंदू की अगर बात करें उत्तर प्रदेश में तो यहां पर उन्यासी परसेंट है, इस्लाम धर्म यहां पर उन्नीस परसेंट लगभग, अदर यहां पर कुछ यहां पर एक परसेंट के समथिंग यहां पर आते हैं। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि किस प्रकार के कास्ट किस यहां पर दल के साथ है। वर्तमान में अगर बात करें तो इस प्रकार के जो आंकड़े हैं और पॉपुलेशन की अगर बात करें परसेंटेज में, ओ बी सी परसेंटेज देखें तो चालीस परसेंट वोट शेयर ओ बी सी का है, दलित यहां पर जो है बीस परसेंट, ट्राइबल कास्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर जीरो पॉइंट कुछ है, मतलब बहुत कम है। फॉरवर्ड पार्टी की बात करें तो तेईस परसेंट यहाँ पर वोट शेयर उनका, और इस्लामिक जो धर्म है उनके लिए यहाँ पर उन्नीस परसेंट। अब बड़ा सवाल यह है कि ये वोट शेयर किसके साथ जाता है, इसके भी आंकड़े आपको यहाँ पर दिखाते हैं। देखिए मुस्लिम वोटर का क्या है खेल, अगर मुस्लिम वोटर जो उन्नीस परसेंट वोट शेयर है वो एस पी को एक तरफा ट्रांसफर होता है तो साफ तौर पर उसका फायदा एस पी को होगा और इससे कहीं ना कहीं जिस प्रकार के दो हज़ार बारह में आंकड़े बने थे वो एक बार फिर से दो हज़ार बाईस में दोहरा सकते हैं। इसके साफ तौर पर आंकड़े देखिए, दो हज़ार सत्रह चुनाव में जो रिजल्ट था उसमें तेईस मुस्लिम विधायक चुनकर आए और इससे पहले भी उन्नीस सौ सड़सठ में भी विधानसभा चुनाव में तेईस मुस्लिम विधायक चुनकर आए थे। लेकिन दो हज़ार बारह विधानसभा चुनाव की अगर बात करें तो अड़सठ मुस्लिम विधायक चुनकर आए थे, जिसका कारण था कि एस पी ने जो है यहां पर दो सौ चौबीस सीटें हासिल की थी, यानी साफ तौर पर मुस्लिम वोटर काफी महत्वपूर्ण है एस पी के लिए। अब देखिए उत्तर प्रदेश के लिए अगर बात करें तो एस पी के साथ कौन कौन है? देखिए ओ बी सी, यादव और मुस्लिम ये उनको सपोर्ट करते हैं एस सी के लिए, और जिस कारण से उन्होंने दो हज़ार बारह में अच्छी खासी यहाँ पर सीटें हासिल की थी और सरकार बनाई और पांच साल उन्होंने पूरी सरकार चलाई, यानी उत्तर प्रदेश के वो एक अच्छे सी एम माने जाते हैं। और बीजेपी के लिए क्या कर सकते हैं, कास्ट यहाँ पर बनियास समथिंग सपोर्ट यहाँ पर यादव भी करते हैं, ओ बी सी भी करते हैं और यहाँ पर कुछ जाटव और दलित भी उनको सपोर्ट करते हैं, जिस कारण से उन्होंने तीन सौ से ज्यादा सीटें दो हज़ार सत्रह में हासिल की। इसके अलावा बी एस पी को दलित और यहाँ पर और भी जो यहाँ पर कह सकते हैं कास्ट है वो सपोर्ट करते हैं। कांग्रेस की अगर बात करें दो हज़ार बाईस में प्रियंका गांधी को लेकर भी यहाँ पर सर्वे निकला है और यहाँ पर अगर आंकड़े देखें तो यहाँ पर प्रियंका गांधी को लेकर यूपी विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में अगर कांग्रेस के कुछ बड़ा कर पाएगी, इस पर लोगों ने राय दी है हाँ, सड़सठ परसेंट लोग मानते हैं कि प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में कुछ बड़ा करने वाली है, क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने माहौल बनाया है और उत्तर प्रदेश में काफी समय से वो प्रचार भी कर रही हैं, लोकसभा चुनाव हो या फिर आम चुनाव हो या फिर जो महारैलियां भी उन्होंने की हैं, इसका साफ तौर पर उत्तर प्रदेश दो हज़ार बाईस में कांग्रेस को फायदा होने वाला है। उत्तर प्रदेश के लिए प्रियंका गांधी का जिस प्रकार का दौर रहा है। यूपी का अगला सर्वश्रेष्ठ सी एम उम्मीदवार कौन है? मायावती जी को पांच परसेंट लोग हैं, इस कारण से मायावती जी का रुख जो है वो बीजेपी की तरफ चला गया है। उपचुनाव को लेकर या राजस्थान में जिस प्रकार का पलटवार छह विधायकों को लेकर कांग्रेस पर पलटवार किया था मायावती जी ने, और इस प्रकार उत्तर प्रदेश के लिए जो है इस वक्त यहाँ पर मायावती जी यहाँ पर कह सकते हैं कि पांच परसेंट लोगों का मानना है। योगी आदित्यनाथ बत्तीस परसेंट, Akhilesh Yadav जो लीड कर रहे हैं उनतालीस परसेंट लोगों का मानना है कि Akhilesh Yadav जो है वो यहाँ पर अगले सी एम हो सकते हैं। प्रियंका गांधी को तेईस परसेंट लोगों का मानना है कि वो सी एम बन सकती हैं। अगर वो सी एम के तौर पर उत्तर प्रदेश में चुनावी मैदान में उतरती हैं तो यकीनन उनको फायदा होगा। लेकिन लेकिन यहां पर एक चीज यहां पर भूलना नहीं होगा। बीजेपी की अगर बात करें तो बीजेपी के देखिए यहां पर कम से कम बीजेपी का जो वोट शेयर है वो चालीस परसेंट वोट शेयर किसी भी चुनाव में उतर जाए, लगभग उनका चालीस परसेंट वोट शेयर उनको मिलता है। यानी साफ तौर पर अगर यहां पर बीजेपी को मात देनी है एस पी, कांग्रेस और मायावती जी या अन्य दल को, तो उनको साथ होकर चुनाव लड़ना है, एक ही मुद्दे पर और एक ही यहां पर विचारधारा के तहत उनको चुनाव लड़ना होगा। और साठ परसेंट जो वोट शेयर है, अगर मान लीजिए साठ परसेंट वोट शेयर इन तीनों दलों को मिलता है और यहां पर अगर ये गठबंधन में रहते हैं और एक सुर में रहते हैं तो बीजेपी को यहां पर मात दी जा सकती है, वरना यहां पर बीजेपी का पलड़ा यहां पर भारी है दो हज़ार बाईस चुनाव के लिए जिस प्रकार के आंकड़े यहां पर निकल रहे हैं। बीजेपी की तैंतीस परसेंट लोगों का मानना कि बेहतर उनकी सरकार रही है और जिस प्रकार के कामकाज हैं और जिस प्रकार का यहाँ पर रवैया है सी एम को लेकर, वो लोगों को कहीं ना कहीं राज आ रहा है, उस पर तैंतीस परसेंट लोगों का मानना है। कांग्रेस के लिए सिर्फ नौ परसेंट, एस पी जो है इकतालीस परसेंट लोगों का मानना है। जिस प्रकार की योजना Akhilesh Yadav ने अपने शासनकाल में लाई थी और जिस प्रकार से यहाँ पर स्टूडेंट के लिए उन्होंने जिस प्रकार की यहाँ पर लैपटॉप यहाँ पर योजना हो या पर अन्य जो सुविधाएं दी थी, उसका साफ तौर पर इकतालीस परसेंट लोगों का मानना है। बी एस पी को ग्यारह परसेंट लोगों का मानना रहा है। देखिए उत्तर प्रदेश में रोजगार को लेकर लोगों का क्या है कहना, बहुत अच्छा कहने वाले अट्ठारह परसेंट, लेकिन अच्छे कहने वाले आठ परसेंट, बहुत खराब कहने वाले यहाँ पर उनसठ परसेंट है तो खराब कहने वाले दस परसेंट, औसत जो है पांच परसेंट लोगों का मानना है।
कौन जीतेगा अधिकतम सीटें उत्तर प्रदेश के लिए दो हज़ार बाईस में? बीजेपी को इकतीस परसेंट जो है यहाँ पर लोग मान रहे हैं कि वो ज्यादा सीट जीत सकते हैं। माने यहाँ पर अगर बात की तो बीजेपी जो है लगभग तीस से चालीस परसेंट वोट शेयर बीजेपी का किसी भी चुनाव में वो जाते हैं तो उनको मिलता है, भले ही उनको सीटें कम मिले या ज्यादा मिले, लेकिन वोट शेयर उनका लगभग इतना ही होता है। और बी एस पी को चार परसेंट, एस पी को चालीस परसेंट और कांग्रेस को तेईस परसेंट। अब यहां पर आप देख सकते हैं अगर एस पी, कांग्रेस और यहां पर मायावती जी को अगर वोट शेयर मिला लिया जाए तो ये बहुत ज्यादा हो जाता है। और बीजेपी को मात देने के लिए इन तीनों दलों को एक साथ आना चाहिए, जो एक्सपर्ट आंकड़े रख रहे हैं, जो एक्सपर्ट का अनुमान है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के लिए चुनावी अनुमान दो हज़ार बाईस के लिए राय निकलकर सामने आ रही है। इसके अलावा किस प्रकार का गठबंधन होगा इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर बात करें तो दो हज़ार सत्रह में जो हुआ था उसके आंकड़ों के हिसाब से अगर प्रेडिक्शन किया जाए और इस वक्त के जो हालात हैं कई बड़े मुद्दों को लेकर, तो फिर क्या कुछ आंकड़े बन सकते हैं। देखिए बीजेपी की अगर बात करें तो बीजेपी जो है यहां पर कह सकते हैं तीन सौ बारह सीट उन्होंने हासिल की, यानी दो सौ पैंसठ सीटों का इजाफा हुआ। और यहां पर अगर बात करें तो बहुजन समाज पार्टी को इकसठ सीटों का नुकसान हुआ, तो वहीं एक सौ सतहत्तर सीटों का नुकसान samajwadi party को दो हज़ार सत्रह चुनाव में हुआ था। तो इतनी सीटों की रिकवरी करना इनके लिए काफी मेहनत का काम होगा और काफी यहां पर कह सकते हैं कि एक एक सीट पर इनको काफी मेहनत करनी होगी। चार सौ तीन सीटों में से दो सौ दो सीटों पर पूर्ण बहुमत की सरकार बनती है। इसमें अन्य की अगर बात करें तो छह सीटें इनके खाते में जा सकती हैं। इसके अलावा यहां पर भीम आर्मी को यहां पर एक सीट मिलने का अनुमान है और यहां पर अगर बात करें तो ए I am जो पार्टी उनको दो सीट मिल सकती हैं, लेकिन गठबंधन में अगर चुनाव लड़ते हैं तो काफी महत्वपूर्ण भूमिका में ये भी हो सकते हैं। अकेले चुनाव लड़ते हैं तो इनको ज्यादा सीटें तो नहीं मिल रही हैं, लेकिन एस पी, बी एस पी और कांग्रेस का वोट शेयर कम करने में काम करेंगे। इसका फायदा सीधे तौर पर बीजेपी को होने वाला है। इसके अलावा अपना दल जो कि बीजेपी का सहयोगी दल है उनको चार सीट मिलती नजर आ रही हैं। और यहां पर अगर बात करें तो मायावती जी के लिए अट्ठाईस सीटें इस वक्त दिखाई दे रही हैं और अगर वो यहाँ पर कह सकते हैं कि महागठबंधन में शामिल होती हैं तो उनको यहाँ पर कितना फायदा होगा ये सीटों पर निर्भर करता है, या फिर अकेले चुनावी मैदान में उतरती हैं तो फिर उनको अट्ठाईस सीटों के आसपास इस वक्त सीटें मिलने का अनुमान है। इसके अलावा अगर बात करें तो कांग्रेस को जो है अट्ठाईस सीटें कांग्रेस को इन सीटों में मिलने का अनुमान है, लेकिन अगर वो एस पी के साथ गठबंधन कर लेते हैं तो फिर उनको सीटें जो मिलेंगी उसके आधार पर आंकड़े बदल भी सकते हैं, उनको फायदा भी हो सकता है। और यहां पर अगर बात करें तो फिर बीजेपी के लिए क्या कुछ आंकड़े इस वक्त दिखाई दे रहे हैं, एक सौ पचास सीटों के आसपास सीटें दिखाई दे रही हैं, लेकिन ये तो अनुमान है, चुनावी अनुमान है, इस वक्त जो आंकड़े हैं वो दिखाई दे रहे हैं। लेकिन बीजेपी किस प्रकार की चुनावी प्रचार करती है ये तो आप सबको पता है, राष्ट्रीय मुद्दों को लेकर चुनावी मैदान में उतरती है, या फिर आने वाले समय में अभी जो टाइम है उसके बीच अगर बीजेपी जो है कई ऐसी योजनाओं को लागू करती है, कई जो यहाँ पर कह सकते हैं कि किसान को लेकर मुद्दा हो या फिर अन्य जो मुद्दे हैं, बड़े बड़े मुद्दे हैं, उनको लेकर चुनावी मैदान में जाती है, तो यकीनन बीजेपी का आंकड़ा आने वाले समय में बढ़ भी सकता है।
एस पी की अगर बात करें तो एक सौ अस्सी सीटें इनको इस वक्त दिखाई दे रही हैं। लेकिन आने वाले समय में किस प्रकार का यहाँ पर कामकाज होता है, किस प्रकार का गठबंधन होता है, उसके बाद इनको आंकड़े मिल सकते हैं। बहुजन समाज पार्टी हो या फिर एस पी, बी एस पी, कांग्रेस, इनको साथ लेकर ये चलते हैं और एक सुर में यहाँ पर काम करते हैं, तो दो हज़ार बाईस चुनाव में यहाँ पर कह सकते हैं कि गठबंधन की सरकार भी बन सकती है। और गठबंधन की सरकार अगर नहीं बनती है तो फिर कहना एक पार्टी को जो है एस पी को जो है दो सौ दो सीटों पर यहां पर अपनी वापसी करना थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन आसानी से ये वापसी कर सकते हैं। अगर बीजेपी को अन्य मुद्दों पर नुकसान होता है तब ये आंकड़े बनते हैं, वरना बीजेपी जो है वो बड़ी पार्टी एक बार फिर से बनती नजर आ रही है। तो दोस्तों ये तो चुनावी अनुमान है, और आपको क्या लगता है क्या दो हज़ार बाईस में किसकी बनने जा रही सरकार? क्योंकि इस वक्त के हालात को देखते हुए और जिस प्रकार के आंकड़े दो हज़ार उन्नीस लोकसभा में मिले थे उसके आधार पर तो यहां पर बीजेपी का पलड़ा भारी है, लेकिन अगर गठबंधन होते हैं और गठबंधन का स्वरूप जो है सही यहां पर बैठता है सीटों को बंटवारे को लेकर और एक सुर में यहाँ पर ताल पर ताल लेकर चलते हैं ये लोग, तो जो है यकीनन जो है फिर गठबंधन का यहाँ पर सरकार बनाना लगभग तय माना जा रहा है। लेकिन आपको क्या लग रहा है, क्या उत्तर प्रदेश दो हज़ार बाईस में किसकी बनने जा रही सरकार? क्या यहाँ पर कांग्रेस अपने दम पर सरकार बना लेगी, एस पी अपने दम पर बनाएगी, या फिर गठबंधन में चुनाव लड़ेगी, या फिर बीजेपी दो हज़ार सत्रह की तरह ही तीन सौ पचास सीटों के पार जाएगी? इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। आने वाली सभी जानकारी के लिए अभी चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए तो आपको महत्वपूर्ण जानकारी इससे भी अच्छी मिलती रहेगी। तो मिलते हैं और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।